Hi everyone, this is Garima and welcome to my channel little garden. और आज मैं आपके पास लेकर आई हूँ oxalis purpurea का अपडेट। मैंने कहा था इसमें काफ़ी सारे फ्लावर्स धीरे धीरे से आने लगे हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे तीन फ्लावर्स अभी आए हुए हैं और भी कलियाँ हैं जिनमें फ्लावर्स आने को है, पर ये देखिए काफ़ी क्यूट सा फ्लावर इसमें आया हुआ है। और जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में आपको दिखाया था, इसके कुछ छोटे छोटे से बल्ब्स होते हैं जिनसे इन्हें ग्रो किया जाता है। मिट्टी काफ़ी ज़्यादा आपको लाइट रखनी है, तो इस तरह से आप इसे काफ़ी इजीली ग्रो कर सकते हैं। मैंने आपको और भी अपने ऑक्सेलिस के कुछ पौधे दिखाए थे जिसका डिटेल वीडियो आप पिछले वाले वीडियो में देख सकते हैं। हमने इनके पत्तों के बारे में बात की थी कि किस तरह से इनके पत्ते खट्टे यानी कि शोर होने के कारण इन्हें सोरल कहा जाता है और इनमें बहुत सारे फ्लावर्स आते हैं जिनके फ़ोटोज़ भी मैंने अपने पिछले वीडियो में दिखाई थी। तो मैं बस आपको अपना ये पौधे का अपडेट देना चाहती थी, जिसमें अभी जैसे कि मैंने बताया कि थ्री फ्लावर्स आप जैसे कि देख भी सकते हैं आए हुए हैं। और आपको एग्जैक्टली मैं पास से इसके फ्लावर का शेप दिखाती हूँ। ये देखिए, ये कुछ ऐसे इसमें फ्लावर्स आते हैं। देखिए कितना सुंदर है, बेल शेप का है ये। पूरा ओपन होने के बाद ऊपर से ये छतरी जैसा बना रहा है और साइड से ये इस तरह से दिखाई देता है। और पुरपुरिया की ख़ास बात ये होती है, एक्चुअली सभी oxalis की ख़ास बात ये होती है कि जब आप उन्हें लगाते हैं, लाइक मैंने यहाँ लगभग पाँच बल्ब लगा रखे थे और फिर उनके जो नीचे की तरफ अगर आप देखेंगे तो कुछ ही टाइम में आपको यहाँ पे छोटे-छोटे और पौधे उगते हुए दिखेंगे और अगले साल तक इसमें आपको और भी बल्ब्स या और भी ज़्यादा पौधे या और ज़्यादा इसमें आपको घनापन दिखाई देगा। तो एक बल्ब भी अगर आप लगाते हैं और वो अच्छे से उग जाता है तो अगले साल आपके पास काफ़ी सारे बल्ब्स अवेलेबल होते हैं पॉट में, जब आप इसे डॉर्मेंट सीज़न पे हटाने की कोशिश करते हैं। तो इस तरह से आप चाहे तो सिर्फ एक बल्ब से शुरू कर सकते हैं। कई लोगों को छोटे-छोटे बल्ब के हिसाब से इनका प्राइस काफ़ी महंगा लगता है, क्योंकि नेट पे या कहीं भी आप अगर ख़रीदते हैं किसी वेबसाइट वगैरह से तो ऐसा लगता है कि फोर्टी रुपीज़ या मान लीजिए फिफ्टी, कई बार अलग-अलग टाइप के बल्ब अलग-अलग प्राइजेस पर आपको मिलते हैं, तो काफ़ी महंगे फ़ील होते हैं वो। तो ऐसे में मैं आपको बताना चाहूँगी कि ये बिल्कुल वर्थ है, क्योंकि इनके जो बल्ब्स आपको देखने में महंगे लग सकते हैं क्योंकि बहुत ही छोटे साइज़ के इसके बल्ब्स होते हैं, लेकिन असल में जब फूल आता है तो ये देखिए, ये इसका गमला है, बहुत ही बढ़िया फ्लावर्स इसमें छोटे-छोटे से आते हैं। इसका आंसर ये इतने महंगे होते हैं और ये पेरेनियल्स है, मतलब साल भर इनमें पौधे ऐसे ही रहते हैं। सीजनल बल्ब्स क्या होते हैं, सीज़न में खिलते हैं एंड then discard होने के लिए चले जाते हैं, पर पेरेनियल साल भर के लिए होते हैं। मतलब ये ऑल द टाइम प्लांट है जो एक बार आप लेंगे उसके बाद लगभग हमेशा के लिए आपके पास रहेगा और इसमें बल्ब भी बनते रहेंगे। तो बिल्कुल आप प्राइस की चिंता ना करें, ज़रूर ख़रीदें और बहुत ही सुंदर इसमें आपको फ्लावर्स देखने को मिलेंगे। और मैंने जैसा कि पिछले वीडियो में बताया था, छोटी बालकनीज या छोटी जगह है अगर आपके पास तो देखिए बहुत ही क्यूट सा आप यहाँ पे डेकोरेशन कर सकते हैं। साथ ही अगर इस तरह का आपका छोटे से आप पॉट में भी लगाएंगे तो ऐसे अगर मान लीजिए दस या बीस फ्लावर्स भी आते हैं तो वो भी काफ़ी खूबसूरत दिखेंगे। तो ये है मेरा रिव्यू अपने पुरपुरिया के फ्लावर्स पे और छोटा सा अपडेट मैं लेकर आई थी। और भी ऑक्सैलिस के अपडेट मैं जल्द ही लेकर आऊँगी। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट टाइम। Bye bye.